हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपका टीचर विशाल गुप्ता। आज मैं आपको class12 सब्जेक्ट अकाउंटेंसी के chapter financial statements of NPO from the book of dkgoel का क्वेश्चन नंबर 31 कराने जा रहा हूँ। स्टूडेंट्स, ये मैं आपके सामने 31 क्वेश्चन पढ़ने जा रहा हूँ। इससे पहले कि ये मैं क्वेश्चन रीड करूँ, आपको एक बार बता देना चाहता हूँ कि यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं अब क्वेश्चन को की रीडिंग। 31 क्वेश्चन क्या कह रहा है? Following <clears throat> is the receipt and payment account of Maharaja Agrasen Club Bhiwani for the year ended 31 March 2021। इसमें ये रिसीट और पेमेंट साइड में ये आइटम्स गिवन है और अदर इन्फॉर्मेशन नीचे गिवन है कि एसेट ऑन 1/4/2020 एंड लैंड एंड बिल्डिंग एक डेढ़ लाख, फूड स्टफ का ओपनिंग स्टॉक है 2200 का, अनयूज्ड स्टैम्प्स पोस्टेज स्टैम्प्स की नहीं है 800 रुपये की, और इधर बाकी इन्फॉर्मेशन जो है वो ये सारी गिवन है। सब्सक्रिप्शन गिवन है आपको और closing stock of food stuff and unused stamps given है। Bylaws of the club says that, uh, provide that 60% of the entrance fees and 20% of the surplus of the year be transferred to general reserve. Prepare income and expenditure and closing balance sheet तो उसी डेट की। तो अंडरस्टूड है, उसके लिए आपको पहले ओपनिंग बैलेंस शीट बनानी ही पड़ती है। तो चलिए हम भी स्टार्ट करते हैं ओपनिंग बैलेंस शीट। ये मैंने फॉर्मेट बना के रख लिया है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का, आगे है ये ओपनिंग बैलेंस शीट का, क्योंकि साल हमारा 31 मार्च 2021 को खत्म हो रहा है, तो प्रीवियस बैलेंस शीट हमारी आएगी 31 मार्च 2020 की। तो मैं इसी से स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले हमारे पास रिसीट एंड पेमेंट में ऊपर क्या दिया हुआ है, कैश का बैलेंस। कैश का बैलेंस कितना गिवन है हमारे पास? हाँ जी बोलिए। कैश का बैलेंस है 6800, 6800। उसके बाद अगर फर्स्ट एडजस्टमेंट में हमारे पास एसेट्स क्या है, लैंड एंड बिल्डिंग, तो land and building, land and building क्या चीज़ है? लैंड एंड बिल्डिंग है 1.5 लाख, ठीक है। उसके बाद stock of food stock, stock of food stuff, खाने पीने वाला सामान, ठीक है जी, ये कितना है 2200 का। तो पोस्टेज स्टैम्प्स आपके पास कितनी पड़ी हैं, कितने रुपए की हैं, 800 रुपए की। और उसके बाद आपके पास सब्सक्रिप्शन, ओपनिंग सब्सक्रिप्शन कितना है पिछले साल का, 2400 रुपया। सब्सक्रिप्शन कितना है, 2400 रुपया। ये आउटस्टैंडिंग में लिखा जाएगा ना, 2400 रुपया। और लाइबिलिटी साइड में तो कुछ भी नहीं है, तो अब हम इसको मैच कर लेंगे, ठीक है जी। तो मैच करके इसका जो आएगा सारा कुछ ही किसमें चला जाएगा, कैपिटल फंड में। 6800 जमा 2200 जमा 800 जमा 2400 जमा 1.5 लाख, तो ये आ जाएगा 1,62,200। ये देखो क्या आपके पास नीचे है, हाँ ये आंसर में भी कैपिटल फंड इतना ही है। कैपिटल फंड कितना है, एक लाख बासठ हज़ार दो सौ। तो ये आ गया आपका एक लाख बासठ हज़ार दो सौ, यहाँ लिख लो। और अब इनकम एंड एक्सपेंडिचर अब यहाँ आ जाएगा, ठीक है जी। तो अब एक एक करके हम शुरू करते हैं। सबसे पहले इधर से पेमेंट साइड से, तो यहाँ पे लिखूंगा टू फूड स्टफ कंज्यूम्ड। तो इसमें पहले परचेज कितना दिखाया है इसने, हाँ जी परचेज देखिए कितना है, परचेज है छः हज़ार का, ठीक है जी। उसमें हम ऐड करेंगे ऐड ओपनिंग, ओपनिंग अभी हमने जो बैलेंस शीट में लिखा है वो कितना है, फूड स्टफ बाईस सौ, ओपनिंग स्टॉक बाईस सौ ऐड कर दो। और लेस क्लोजिंग, लेस क्लोजिंग कितना है बोलो, क्लोजिंग फूड स्टफ इसमें दिया ना थर्ड एडजस्टमेंट में देखो अठतीस सौ का, अठतीस सौ का यहाँ से आप लेस कर दो, तो ये आपका बन गया छः हज़ार प्लस बाईस सौ माइनस अठतीस सौ, ये आ गया फोर्टी फोर हंड्रेड। ये कितना आ गया फोर्टी फोर हंड्रेड। और हाँ ये क्लोजिंग स्टॉक आपको पता है यहाँ भी लिखना है, फूड स्टफ लिख लो, तो स्टॉक ऑफ फूड स्टफ ये है क्लोजिंग का बाईस सौ रुपया। ये हमने हाँ ये कितना करना है, क्लोजिंग कितना अठतीस सौ रुपया। क्लोजिंग स्टॉक का तो अठतीस सौ ही है ना हमारे पास, तो ये अठतीस सौ ही लिखेंगे यहाँ पे। ओके जी, तो चलिए अब हम अगली एडजस्टमेंट क्या है, पोस्टेज स्टैम्प। तो आगे है पोस्टेज स्टैम्प। पोस्टेज स्टैम्प्स कैसे बनेगी, उसमें कितनी है पोस्टेज स्टैम्प्स, तीन हज़ार की, ठीक है जी, तीन हज़ार। तीन हज़ार में हमारे पास ओपनिंग स्टॉक कितना है, आठ सौ का, ऐड ओपनिंग आठ सौ का, और ये बन गया अठतीस सौ का, लेस क्लोजिंग, क्लोजिंग कितने का फूड स्टफ स्टैम्प्स सॉरी छः सौ की, तो ये छः सौ मतलब बत्तीस सौ रुपया ये आ गया। तो इधर भी लिख लो आप पोस्टेज स्टैम्प्स, पोस्टेज स्टैम्प्स छः सौ रुपया, ओके। उसके बाद है फर्नीचर परचेज। तो पीछे में हमारे पास इधर कोई फर्नीचर परचेज है, फर्नीचर नहीं है ना इधर, तो ये हमें अलग एसेट लिखनी पड़ेगी फर्नीचर। तो उसमें डेप्रिसिएशन तो कोई लगाने को उसने बोला नहीं है, तो फर्नीचर सीधा इधर आ जाएगा पच्चीस हज़ार रुपये का। ओके, उसके बाद क्या है, टू सैलरी, सैलरीज की कोई एडजस्टमेंट है नहीं है ना, तो सैलरीज भी लिखो यहाँ पे टू सैलरीज। सैलरीज की क्या एडजस्टमेंट है, कोई एडजस्टमेंट नहीं है सैलरीज की, हाँ जी कोई एडजस्टमेंट नहीं है ना सैलरीज की, तो सैलरीज ऐसे ही आ जाएंगी हमारे पास बत्तीस हज़ार की।
उसके बाद क्या है, न्यूज़पेपर खरीदे हैं, टू न्यूज़ पेपर्स कितने के हैं, आठ सौ रुपये के। और क्या है, टू रेंट रेट्स चौबीस हज़ार दो सौ का। और उसके बाद है travelling expenses, to travelling expenses कितने के, अठारह हज़ार पाँच सौ के। टू बाय प्रिंटिंग, यहाँ बाय प्रिंटिंग लिखा ना, टू प्रिंटर लिख लो, प्रिंटिंग ऑफ सोवेनियर, मतलब किसी ने यादगार में वो प्रिंटिंग दी होगी, वो खर्चा ही है हमारे लिए। सोवेनियर तो यादगार होती है ना हिंदी में अगर मैं बात करूँ तो, प्रिंटिंग का कुछ दिया होगा किसी ने डोनेट, तो वो स्पेसिफिक नहीं है तो वो यहीं पे आ जाएगा। चलो ये चीज़ तो होगी आपकी सारी, ओके। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इनकम साइड पे आइए, यहाँ लिखा है बाय सब्सक्रिप्शन लिखेंगे। सब्सक्रिप्शन कितना है, हाँ जी बेटे, सब्सक्रिप्शन है एक लाख बीस हज़ार, ओके। तो अब क्या करेंगे, add outstanding current year, current year का तो फॉर the year he given है ना, वो है पैंतीस सौ रुपया, एक सौ तेईस पाँच सौ और लेस आउटस्टैंडिंग प्रीवियस ईयर कितने का है, पिछला कितना था ड्यू चौबीस सौ और मिला कितना दो हज़ार, तो हम तो दो हज़ार ही माइनस करेंगे ना, तो ये आ जाएगा two one one five hundred, इतना ही आएगा ना, ठीक है। और उसके बाद क्या है, सेल ऑफ फूड स्टफ, तो यहाँ लिखना पड़ेगा मेरे को by sale of food stuff, कितने का, ये इनकम है ना, ये रिसीट हुई है एट्टी फाइव हंड्रेड। और उसके बाद क्या है, to entrance, by entrance fees लिख लो यहाँ पे, एंट्रेंस फीस, एंट्रेंस फीस कितने की है, पंद्रह हज़ार की। और हायर ऑफ ग्राउंड, ये भी किराए पे दी आपने ग्राउंड, उसका भी इनकम आई है आपको, by hire of ground, okay. और वो क्या है, इकहत्तर सौ। और उसके बाद क्या है, income from advertisement, to income from advertisement in souvenir, तो यादगार में कुछ किया होगा, जैसे अग्रसेन जी की यादगार में कुछ उन्होंने इनकम एडवर्टीजमेंट दी कि इनकम के उनको इनकम आई होगी, ठीक है ना।
सोवेनियर, ये खर्चा था प्रिंटिंग का, और ये एडवर्टीजमेंट, ये प्रिंटिंग की हो ना उन्होंने यादगार में, तो उनका खर्चा हुआ और ये उसी चीज़ की ये इनकम आई होगी सोवेनियर की, और ये बाईस हज़ार रुपया ये इनकी इनकम आ गई। तो अभी वो क्या कह रहा है, एंट्रेंस फीस का कुछ कह रहा था, एंट्रेंस फीस मैंने पूरी लगा दी है। एंट्रेंस फीस का वो कह रहा था साठ परसेंट आपको that provide for entrance fees and surplus, बाकी रिजर्व में देना। तो एंट्रेंस फीस इसमें हमें साठ परसेंट निकालनी पड़ेगी। तो एंट्रेंस फीस कितनी है, पंद्रह हज़ार। पंद्रह हज़ार में से साठ हज़ार परसेंट माइनस कर दो, पंद्रह हज़ार का साठ परसेंट माइनस कर दो नौ हज़ार, तो कितना बच गया छः हज़ार। तो यहाँ हमें कितना दिखाना है, सिर्फ छः हज़ार, और बाकी नौ हज़ार कैपिटलाइज करना है। बाकी नौ हज़ार क्या करना है, कैपिटलाइज करना है। तो यहाँ पे आ जाएगा वो अब बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट में कितना आ जाएगा, यहाँ लिख लेंगे एंट्रेंस फीस, कैपिटलाइज करनी है ना वो, कितने की, नौ हज़ार की, ठीक है जी। वो कितने की हो जाएगी, क्योंकि उसने जनरल फंड में ट्रांसफ़र करनी है तो इकट्ठा उधर ही दिखा देंगे। ओके, उसने कहा हमें, ठीक है। चलो अब हम इसका टोटल करके देखते हैं कि कितना आता है, और उसका भी आपको क्या करना है, जितना भी वो आएगा फंड, ओके, वो नीचे मैंने जगह रखी है, मैं आपको वर्किंग करके दूंगा। तो वो किसमें आपको ट्रांसफ़र करना है, टू जनरल रिजर्व में, ठीक है जी। वो किस में ट्रांसफ़र करना है, जनरल रिजर्व में ट्रांसफ़र करना है, उसने बोला ना ये। तो अठा वो तो सीधा ही आ जाएगा ना, हाँ वो ये आ जाएगा टू जनरल रिजर्व। तो पहले हम इस साइड का टोटल करते हैं, ये आ रहा है एक लाख इक्कीस हज़ार पाँच सौ, एक लाख इक्कीस हज़ार पाँच सौ और पचासी सौ जमा छः हज़ार जमा इकहत्तर सौ और जमा बाईस हज़ार, ठीक है। ये आ गया एक लाख पैंसठ हज़ार एक सौ, एक लाख पैंसठ हज़ार एक सौ, ये कितना आ गया एक लाख पैंसठ हज़ार एक सौ। अब इस साइड का टोटल करिए, <clears throat> ये आ गया चौतालीस सौ जमा बत्तीस सौ जमा बत्तीस हज़ार जमा आठ सौ जमा चौबीस हज़ार दो सौ जमा अठारह हज़ार पाँच सौ जमा बानवे सौ, तो ये आ जाएगा बानवे हज़ार तीन सौ। तो हमारे पास जो प्रॉफिट बचा वो बचा, इसको माइनस कर दो दोनों को, तो आ जाएगा ये कितना आ रहा है यहाँ पे, तो बत्तीस क्वेश्चन का आंसर क्या आ रहा है, तो कौन सी चीज़ मैंने छोड़ी है, सन्ड्री एक्सपेंसेस मैंने लिखे नहीं क्या, सन्ड्री एक्सपेंसेस थे इसमें चौबीस दो सौ के बाद वो नहीं लिखे, सीधा मैं उसके बाद ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस पे आ गया, टू सन्ड्री एक्सपेंसेस, तो ये कितने हैं चार हज़ार के, तो ये बानवे में ये छियानवे हो गया। अब यहाँ पे ये देखो इनकम साइड कितनी है आपकी एक लाख पैंसठ हज़ार एक सौ, और उसमें से आपने क्या माइनस कर देना है, लेस कर देना एक्सपेंडिचर। एक्सपेंडिचर आपका कितना है छियानवे हज़ार तीन सौ, तो बचा क्या अब आपका एक लाख पैंसठ हज़ार एक सौ माइनस छियानवे हज़ार तीन सौ, ये आ जाएगा अट्ठासठ हज़ार आठ सौ, तो ये आपका सरप्लस बच गया। ठीक है, अब इस अट्ठासठ हज़ार आठ सौ में वो जनरल रिजर्व कितना क्रिएट करने को कह रहा है, बीस परसेंट, तो यहाँ जनरल रिजर्व कितना आएगा बीस परसेंट, तो अट्ठासठ हज़ार का बीस परसेंट कितना आ गया तेरह हज़ार सात सौ, बोलो कितना आ गया तेरह हज़ार सात सौ साठ। ये आपका जनरल रिजर्व में आपको दिखाना है, जितना भी आपका वो ट्वेंटी परसेंट आया ना उसने इसको दिखाने को बोला है। तो जनरल रिजर्व कितना आ जाएगा तेरह सात सौ साठ का, और <coughs> ये किस में आ जाएगा टू रिमेनिंग बच जाएगा सरप्लस, तो उसको क्या बोलते हैं to excess of income over expenditure. ठीक है, तो ये आ जाएगा एक लाख पैंसठ हज़ार एक सौ, एक लाख पैंसठ हज़ार एक सौ, और ये आ जाएगा, अ, तेरह सात सौ साठ काट के उसमें से माइनस कर दें, अट्ठासठ आठ सौ में से तेरह सात सौ साठ हमने जनरल रिजर्व वाला माइनस कर दिया, तो बच गया fifty four, fifty five thousand zero forty. Okay, तो ये हमारा इतना आ गया, राइट स्टूडेंट्स। ठीक है जी, तो चलिए अब हमारी ओपनिंग बैलेंस शीट भी बन चुकी है, अब हम क्लोजिंग बैलेंस शीट बनाएंगे। क्लोजिंग बैलेंस शीट में आपको पता है सबसे पहले हमारे पास यहाँ हमें क्या लिखना है, कैश लिखना है। कैश कितना है लास्ट में देखिए उसी क्वेश्चन के 31 क्वेश्चन के लास्ट में पंद्रह हज़ार दो सौ, तो ये पंद्रह हज़ार दो सौ यहाँ पे आ जाएगा। और फिर लिखेंगे सब्सक्रिप्शन, ठीक है, आउटस्टैंडिंग। तो प्रीवियस ईयर की देखो कितनी थी, प्रीवियस ईयर की हमारे पास कितनी थी चौबीस सौ रुपया, हाँ उसमें से कितनी आ गई दो सौ, तो चार सौ अभी भी पेंडिंग है। <clears throat> और करंट ईयर का तो अलग से वैसे ही गिवन है पैंतीस सौ रुपया, तो वही है thirty nine hundred, thirty nine hundred. ठीक है जी, तो ये आ गया आपका सब्सक्रिप्शन आ गया, स्टॉक फॉर फूड स्टफ भी लिख लिया, फर्नीचर भी लिख लिया, बुक्स कितने की खरीदी है, बुक्स खरीदी है उसने या ऑलरेडी पड़ी हुई है हमारे पास, पिछली बैलेंस शीट में देखना बुक्स नहीं है, बुक्स उसने खरीदी हैं। बुक्स हमारे पास ये देखो परचेज ऑफ बुक्स, हाँ forty one thousand five hundred, books कितने की खरीदी हैं forty one thousand five hundred की। और लैंड एंड बिल्डिंग तो ऊपर वाली बैलेंस शीट से ही हमें लिखनी है। लैंड एंड बिल्डिंग कितनी है डेढ़ लाख रुपए का, कितना है बेटे डेढ़ लाख रुपए का। ओके जी, तो अब इधर आ जाएगा रिजर्व फंड में, क्योंकि उसने बोला था रिजर्व फंड में आपको एक तो सिक्सटी परसेंट एंट्रेंस फीस डालनी है और दूसरा सरप्लस का हिस्सा डालना है, है ना। तो वो सरप्लस का हिस्सा हमने जो कैलकुलेट किया था वो कितना किया था, तेरह हज़ार सात सौ साठ। ये दोनों रिजर्व फंड का हिस्सा बन जाएंगे अब। तो आप इसको ऐड कर लो, नौ हज़ार जमा तेरह सात सौ साठ जमा तेरह सात सौ साठ, और ये बन जाएगा आपका बाईस हज़ार सात सौ साठ। ये जनरल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाएगा। और सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड में एडवांस तो कुछ है ही नहीं है। <coughs> ओके, तो बाकी क्या बचा, सिर्फ कैपिटल फंड बचा। ये लो कैपिटल फंड, कैपिटल फंड हमारा <clears throat> कितना आया था, एक लाख बासठ हज़ार दो सौ, और इसमें ऐड कर दो सरप्लस, इसमें ऐड कर दिया हमने सरप्लस, वो कितना बचा था, fifty five thousand zero forty. हाँ जी, यही बचा था ना। तो इसको ऐड कर देना हमें एक लाख बासठ हज़ार दो सौ जमा पचपन ज़ीरो चालीस, ये आ जाएगा दो लाख सत्रह हज़ार दो सौ चालीस, दो लाख सत्रह हज़ार दो सौ चालीस। ठीक है जी। तो अब अब दोनों साइड्स का टोटल कर लो, बाकी तो सारा कुछ हमने डाल ऐड कर ही लिया है। <coughs> बाईस सात सौ साठ उसमें मैं ऐड करूँ तो ये बन गया दो लाख चालीस हज़ार। ये देखिए आपकी बैलेंस शीट टैली होगी दो लाख चालीस हज़ार माइनस पंद्रह हज़ार दो सौ माइनस ये आ गया दो लाख चालीस हज़ार में से ये ऊपर माइनस कर दिया पंद्रह हज़ार दो सौ माइनस उनतालीस सौ माइनस अठतीस सौ, ये मैं इसमें से माइनस कर रहा हूँ टोटल, एक ही बात है, या उसमें से टोटल कर लो, छः सौ पच्चीस हज़ार इकतालीस हज़ार पाँच सौ और ये बन गया दो लाख चालीस हज़ार। माइनस कहने का मतलब बेटे मैं क्या कर रहा था कि इसमें से सारा कुछ को माइनस कर दिया तो जीरो आ जाना चाहिए, या इन दोनों साइड का अलग अलग टोटल कर लो, एक ही बात है। तो इस सारा साइड का टोटल करोगे तभी दो लाख चालीस हज़ार आ रहा है। ठीक है बेटे, तो ये रही आपकी क्लोजिंग बैलेंस शीट। मैं एक बार सारा क्वेश्चन आपको दोबारा दिखा देता हूँ। ठीक है, ये देखिए इनकम एंड एक्सपेंडिचर, इसमें कुछ भी नया नहीं था बेटे, सिर्फ एक वो एंट्रेंस फीस का सिक्सटी परसेंट ही आपको रिसीट एंड पेमेंट से उठा के इनकम में ट्रांसफ़र करके दिखाना था, बाकी नाइन्टी परसेंट, बाकी सिक्सटी परसेंट है ना जो, वो उसमें दिखाना है आपको बैलेंस शीट में, फोर्टी परसेंट यहाँ दिखाना है। मतलब नौ हज़ार जो सिक्सटी परसेंट बना वो आपको बैलेंस शीट में रिजर्व फंड के अंडर लेके जाना था, बाकी से फोर्टी परसेंट यहीं दिखाना है। और उसी तरह जो सरप्लस हमारा कैलकुलेट हो गया था अठासठ आठ सौ, उस पर का बीस परसेंट आपको जनरल रिजर्व में दिखाना है। तो ये दोनों चीज़ें हमने यहाँ ऐड कर ली। ये रहा पहले opening balance sheet as it is जैसे बनती है, फिर यहाँ पे ये देखो एंट्रेंस फीस का नौ हज़ार और ये सरप्लस हमने यहाँ ऐड करके दिखा लिया। ठीक है स्टूडेंट्स, ओके जी। तो चलिए इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है और मैं वीडियो भी यहीं कंक्लूड करता हूँ। I hope कि आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। आप अगले क्वेश्चंस के लिए मेरी वीडियोस देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके जी, डन।